जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में 20 vvi, 20 मोस्ट vvi गैसों का रासायनिक सूत्र को बताया जाएगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप सभी को जानना बेहद ही जरूरी होता है। ठीक है, यदि आप इस तरह का गैस का फॉर्मूला नहीं जानते हैं तो आप कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में कुल मिलाकर के 20 आप सभी को मोस्ट इंपोर्टेंट गैस का रासायनिक सूत्र बताया जाएगा, जो कि इस तरीके से आपके सामने लिखा हुआ है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, यदि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हो उसे दबा के जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल कंटेंट को लेकर के आऊँगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले मैं शुरुआत में देखिए क्या है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन गैस का जो फॉर्मूला होता है, रासायनिक सूत्र जो होता है वो होता है O2। क्या होगा? O2। ठीक है, इसके बाद है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का रासायनिक सूत्र होता है N2। क्या होगा? N2। बहुत ही आसान है इसको याद रखना। ठीक है, चलिए तीसरा नंबर में है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का होता है H2। क्या होगा? H2। उसके बाद है अमोनिया। चार नंबर में है अमोनिया। अमोनिया का होता है NH3, NH3। ठीक है, उसके बाद है कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कार्बन डाइऑक्साइड, इसका फॉर्मूला होता है CO2। क्या होगा? CO2। ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड में यहाँ पर CO होगा, यहाँ से 2 हट जाता है ना, 2 यहाँ से हट जाता है, चूंकि मोनो है तो मोनो मतलब एक होता है और डाई मतलब दो होता है। डाई मतलब कितना होता है? दो। तो जहां भी डाई लगा हुआ रहता है वहां पर दो जरूर लगा हुआ रहेगा फॉर्मूला में। ठीक है, तो यहाँ पर मोनोऑक्साइड है तो सिर्फ CO होगा। ठीक है, चलिए सातवां नंबर में है सल्फर डाइऑक्साइड। देखिए यहाँ पर भी डाइऑक्साइड लगा हुआ है तो SO2, यहाँ पर 2 लगा हुआ, डाई मतलब दो होता है, आप सभी ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए आठवां नंबर में है ओजोन। ओजोन गैस जो कि हम लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको जानना। ओजोन गैस का फॉर्मूला होता है O3। क्या होता है? O3। इसके बाद है नौवां नंबर में नाइट्रस ऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड या नाइट्रिक ऑक्साइड भी बोल सकते हैं इसको। इसका होता है NO। क्या होगा? NO। तो देखिए नाइट्रस ऑक्साइड को हास्य गैस मतलब हंसने वाला गैस भी कहा जाता है। यदि गैस, इस गैस को अगर आपके आसपास में छोड़ दिया जाता है तो आप हंस करके लोटपोट हो जाएंगे, तो इसलिए नाइट्रस ऑक्साइड का सूत्र होता है NO। ठीक है, इसको हास्य गैस भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए इसके बाद दसवां नंबर में है फास्फीन। फास्फीन का होता है PH3। क्या होता है? PH3। इसके बाद चलिए दूसरे कॉपी में लिखा हुआ दूसरे पेज में, तो हम लोग का ग्यारहवां नंबर में है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का होता है क्या? NO2। नाइट्रोजन का NO2। उसके बाद हाइड्रोजन, हाइड्रोजन सल्फाइड है। हाइड्रोजन सल्फाइड का होता है H2S। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोजन सल्फाइड का होता है H2S। ठीक है, इसके बाद तेरह नंबर में है हाइड्रोजन क्लोराइड। हाइड्रोजन क्लोराइड का होता है HCl। ठीक है, हाइड्रोजन क्लोराइड का HCl। ठीक है, इसके बाद हाइड्रोजन साइनाइड है। हाइड्रोजन साइनाइड लगा हुआ है तो यहाँ पर HCN होगा, HCN।
N, ठीक है। मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड का हो क्या, क्या होगा? M G O, M G O, magnesium oxide का एम जी ओ। इसके बाद 16 नंबर में है एसिटिलीन, एसिटिलीन गैस का फॉर्मूला होता है C two H two, C two H two, ठीक है। 17 नंबर में हीलियम, हीलियम का होता है एच ई, ठीक है, हीलियम का एच ई। इसके बाद 18 में है मीथेन, मीथेन गैस का होता है C H four, methane gas का सी एच फोर। उन्नीस नंबर में हम लोग का है क्लोरीन, क्लोरीन गैस का फॉर्मूला होता है C L two, chlorine gas का फॉर्मूला होता है सी एल टू। बीस जो कि आखिरी नंबर में है हम लोग का कितना है? एथेनॉल, एथेनॉल का होता है formula C two H five O H. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से टोटल 20 आपको जो है गैस का रासायनिक सूत्र और उसका नाम बताया गया है। आप चाहे तो आप अपने कॉपी पेन में इसको नोट डाउन करके रख सकते हैं ताकि भविष्य में आप इसको नहीं भूलेंगे, ठीक है। और बार बार देखने के बाद आपको याद हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो से आपको अच्छा नॉलेज मिला होगा। यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल कंटेंट को लेकर के आऊँगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा, ठीक है। तो आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।